हलो शुन्स आज हम देखने चाहरे शॉटकट मेट थर्ड फॉर डेरिवेटिफ अगर आपका क्वेश्चन देखे शुड़न्ट यह फॉर्म में है क्या है क्वेश्चन वाइज इक्वेश्चन टू अंडरूट एफ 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 एक्स प्लस अंडरूट एफ एफ एक्स प्लस फॉर्मूला है ठीक है पहले हम यह फॉर्मुला देखेंगे इस पर बेश्चन कुछ एक्सामपल देखेंगे तो देखे शुड़न्स यह फॉर्मूला हम जो यूज करने चाहरे है वो आप सिफ प्रस्ट को एफ एफ एक्साम के लिए यिसार करें यह फिर आपका जो किसी क्या दिया हुआ if our function is this ठीक है तो उसका हम directly formula लिखेंगे divide by dx is equals to f dash x upon 2y minus 1 ठीक है where f of x is this ठीक है तो आप ये formula use करिए आपका answer within a few seconds five seconds बोल सकते हैं five seconds में आप इसका answer से find out कर सकते हैं अगर आप इसका standard method follow करने जाएंगे उसको solve करने के लिए आपको कम से कम three to five minutes चले जाते हैं ठीक है लेकिन अब ये method use करेंगे within a two to three seconds में आपको इसका answer मिल जाएगा ठीक है तो इस पर हम based example लेते हैं student if y is equals to हमें दिया हुआ है under root e raise to x plus under root e raise to x plus under root e raise to x dot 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 up to infinite तक है ठीक है तो हमारा function क्या है what is our function f of x हमारा है e raise to x तो हम ये formula अप्लाई करेंगे और डिरेक्ली इसका answer लिख देंगे student dy by dx is equals to what f dash x मतलब function का derivative e raise to x का derivative क्या होगा e raise to x होगा upon two y minus one ठीक है तो ये हमारा answer हो जाएगा student अगर आपको इसका verify करना है तो हमें इसका traditional method जो आप इसे follow करते है उसको follow करिए उससे आप check कर सकते है लेकिन आपका answer यही होगा आप जो भी test book follow कर रहे है उसमें यह type के और भी example होंगे आप उसको cross verify कर सकते हैं okay student suppose यहां पर हमारा दिया हुआ है 10x plus under root 10x plus under root 10x dot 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 तो इसका derivative क्या हो जाएगा dy by dx function क्या हमारा 10x है ठीक है 10x का derivative क्या होता है sec square x sec square x upon two y minus one is our answer ठीक है तो within हम two to three second में हम इसका answer find out कर ले ले कर पा रहा है student अगर आपको यह type का question किसी भी ctfc में मिलता है तो आप बहुत easily इसका answer को find out कर सकते या फिर हमारे प्लस अंडरूट लॉग 2x प्लस अंडरूट लॉग 2x ठीक है dot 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 infinite ठीक है तो यहां पर हमारा function is what function is log 2x है तो यहां पर देखे क्या हो जाएगा derivative क्या हो जाएगा dy by dx is equal to f dash x f dash x मतलब log 2x का derivative निकालेंगे तो 1 by 2x into 2 to get cancelled 1 upon x ठीक है तो हमारा function का derivative क्या मिल जाएगा 1 by x और formula का हमारा 2y minus 1 इसे आप और simplify करके लिख सकते है 1 by x 2y minus 1 ठीक है यह answer लिख सकते है या फिर यह answer लिख सकते है ठीक है student तो यह देखे है हमने कैसे difficult देख रहा है question को बहुत easily इसका answer find out कर लिए अभी few seconds में ठीक है तो please student पहले ही आप यह formula लिख लिजे और formula को अच्छे से याद कर लिजे इस पर based और भी बहुत सारे आपके बाद जितना examples है available उस पर apply करके देखे और उसको अच्छे से practice करें तो देखे अगर आप किसी भी competitive exam के लिए appear करते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको concept clear करना है वह topic का अगर आपको वह topic का concept clear हो जाता है और इसपे practice करें जितना ज्यादा practice करते करते जाएंगे end of day आपका speed बढ़ते चला जाएगा ठीक है starting में ही आप मत सोचे कि मैं बहुत ही कम टाइम में इसको solve कर सकूं ठीक है पहले concept clear करिये formula लिखे याद करिये practice करिये फिर बाद में अपने आप तुमारा speed बढ़ जाएगा ठीक है शुन तो यह video को हम यहाँ पर ही stop कर है वीडियो के end में छोड़ा से request करना चाहूंगा student अगर आपको यह video मेरा helpful है तो प्लीज वीडियो के end में छोड़ा से comment करिये और मुझे बताया कि आपको यह video कैसा लगा अगर आपका कुछ issue है या फिर आपका कुछ advice है वो भी comment करके मुझे बता सकते है और very important अगर आप maximum जिस पर possible है shortcut बनाना मैंने try किया वह shortcut method बनाने के लिए वीडियो बनाने के लिए और उसको उसका link मैंने आपको description में share किया या फिर आप मेरे playlist में जाके उसे easily अभिल कर सकते है तीक है और thank you students